आप सभी संस्कृत समुपासकों को प्रणाम करता हूँ। आज की इस कक्षा में हम अध्ययन करने वाले हैं जो हमारे इकाई आठ के शेष प्रत्यय रह गए हैं, उन प्रत्ययों का अध्ययन आज हम करेंगे और आज पूरी इकाई आठ का सफाया हो जाएगा। किसी भी हालत में इकाई आठ को हम शेष नहीं छोड़ेंगे, ऐसा आज बिल्कुल संकल्प लेकर के इस कक्षा को प्रारंभ कर रहे हैं, क्योंकि प्रत्ययों का विषय चूँकि इसमें प्रत्यय भी बहुत सारे हैं और साथ में इनको समझना, समझाना, उदाहरण देना, ये सब भी थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है। इस दृष्टिकोण से इसमें थोड़ा सा समस्या आ रही थी, अर्थात समय लग रहा था। जैसा कि मैंने आपके साथ में स्क्रीन शेयर किया हुआ है, आप स्क्रीन देख पा रहे होंगे। मध्य प्रदेश प्रथम वर्ग चयन परीक्षा में आ, मेरी आवाज़ अगर आप लोगों तक आ रही है तो एक बार विपिन जी, ब्रजेश जी, लक्ष्मी नारायण जी और रानी जी, जितने भी लोग हैं उन सबसे अनुरोध है कि एक बार जल्दी से आप लोग मुझे अपना रिस्पॉन्स दें, प्रतिक्रिया दें, हैंड रेज कर दें या हाई कर दें, चैट में कुछ भी सूचना दे दें। विपिन जी ने बताया है, जी सर, चलिए धन्यवाद। रानी जी को भी धन्यवाद, आप सभी को धन्यवाद। देखिएगा, हम प्रत्यय पढ़ रहे हैं। प्रत्ययों में आज का जो प्रत्यय का विषय है और बड़ा प्रमुख विषय जो है आज हम पढ़ने वाले हैं। देखिएगा, सबसे पहले तो इसमें आता है ता और तवतु प्रत्यय। कुछ लोग किता बोलते हैं, कुछ ता बोलते हैं, इस प्रकार से सब अपने अपने हिसाब से इसका उच्चारण करते हैं। सूत्र आता है तक तवतु निष्ठा, अर्थात ता प्रत्यय और तवतु प्रत्यय, इसको किता भी बोलते हैं कुछ लोग, तो क्ता और तवतु अर्थात ता और तवतु प्रत्यय, ये दो प्रत्ययों को निष्ठा प्रत्यय कहते हैं। भाई किमर्थम निष्ठा, तो निष्ठा का मतलब होता है कि समाप्ति, मतलब कार्य की जब समाप्ति होती है उसका नाम निष्ठा कहलाता है। तो निष्ठा जो सूत्र हैं, ये जो निष्ठा सूत्र हैं, मतलब निष्ठा प्रत्यय हैं ये दोनों के दोनों, इनकी निष्ठा संज्ञा इसलिए पड़ी क्योंकि ये कार्य की समाप्ति के सूचक हैं, इस कारण से इनको निष्ठा कहते हैं। अब देखिएगा, जैसे आप देख लीजिएगा, जैसे तेन पठितम, उसके द्वारा पढ़ा गया, मतलब कि पढ़ने का कार्य समाप्त हो चुका, पढ़ने का कार्य विशेष नहीं है। तो जब भूतकालिक कर्तृवाच्य को हम कर्मवाच्य में बदल देते हैं तब ता प्रत्यय का प्रयोग हम करते हैं। अब इसके प्रयोग के नियम देखिएगा कि इस प्रत्यय का प्रयोग भूतकाल के अर्थ में कर्मवाच्य और भाववाच्य की क्रिया के साथ ही किया जाता है। कर्मवाच्य और भाववाच्य की क्रिया के साथ ही इसका प्रयोग होता है। धातु के साथ प्रयुक्त होने पर इस प्रत्यय का केवल ता जुड़ता है, का जो है उसकी यहाँ पर इत संज्ञा हो जाती है, लोप हो जाता है।
लशक्व तद्धिते सूत्र से, और उसके बाद में लोप हो जाने के बाद में ता अकेला बचता है। अगर कोई धातु सेठ है तो सेठ धातुओं में इट का आगम होता है और इट का आगम जुड़ जाने पर टा की संज्ञा हो जाती है, ई बचा रह जाता है। कुल मिला करके जो है ई और ता ये दोनों जुड़ जाते हैं, ये आप मोटे मोटे रूप से समझ लीजिएगा। अगर कोई धातु अनिट है तो अनिट धातुओं में फिर इट का आगम होगा ही नहीं, क्योंकि वो अनिट है। अनिट में इट का आगम नहीं होगा, ये आप इसको ध्यान में रखिएगा। इट का आगम इसमें तब होता है जब सेठ धातु होती है। अच्छा, ता प्रत्यय जुड़ने के बाद वह एक शब्द बन जाता है, और शब्द बन जाता है तो शब्द के आप सब जानते हो कि रूप चलते हैं, सातों विभक्तियों में चलते हैं। देख लीजिए कैसे, तो देखिएगा जैसे यहाँ पर पठ धातु में ता प्रत्यय लगाया, इट धातु है ये, सेठ धातु है, इट का आगम हुआ, बन गया पठिता। अब पठिता जो बना हुआ है इसमें जो है इसके रूप चलेंगे, सातों विभक्तियों में रूप चलेंगे। जैसे रामा रामौ रामा रामम रामौ रामान, इस प्रकार से हम रूप चलाते हैं ना, तो उसी प्रकार से पठिता पठितौ पठिताः पठितम पठितौ पठितान, इस प्रकार से ये सारे रूप पठितेन पठिताभ्याम पठितैः ही, इस प्रकार से सातों विभक्तियों में रूप आपको देखने को मिल जाएंगे। पठिताय बन जाएगा, पठितात हो जाएगा, पठितस्य हो जाएगा, पठिते हो जाएगा। हाँ, तो इस प्रकार से हे पठित, इस प्रकार से सारे रूप चलेंगे आपके। आप ये मत समझिएगा कि एक दो विभक्तियों में चलेंगे, नहीं, सभी विभक्तियों में रूप चलेंगे। वो एक शब्द बन गया है ये मान करके चलिए। राम के अनुसार जैसे राम के रूप चल रहे हैं, सातों विभक्ति प्लस संबोधन में, ऐसे ही इसके भी चलेंगे। आगे देखिएगा, इसका प्रयोग एक बार देख लेते हैं। जैसे मैंने एक वाक्य यहाँ पर लिखा हुआ है, अहम ग्रामम अगच्छम, मैं गांव को गया। ठीक है, मैं गांव गया, अहम ग्रामम अगच्छम। अब क्या होगा कि इसको जब हम परिवर्तित करेंगे, कर्मवाच्य में बनाएंगे तो हो जाएगा मया ग्रामः गतः, मया ग्रामः गतः। ऐसे ही और प्रयोग देखिएगा, रमा लेखम अलिखत, रमा लेख को, रमा ने लेख को लिखा या रमा ने लेख लिखा। अब यहाँ पर उसका ही कर्मवाच्य में जब हम परिवर्तन करेंगे तो हो जाएगा रमया लेखः लिखितः, रमा के द्वारा लेख लिखा गया। कमला पाठम अपठत, कमला ने पाठ को पढ़ा। अब इसी को जब हम परिवर्तित कर देंगे तो बन जाएगा कमलया पाठः पठितः, कमला के द्वारा पाठ पढ़ा गया। अब ये देखिएगा कि ये जो पठिता जो शब्द है ये वास्तविक रूप में यहाँ पर ये पाठ के अनुसार चलेगा, क्योंकि पाठ यहाँ पर कर्म है और कर्म वाच्य में आप जानते हैं कर्म की प्रधानता होती है, तो यहाँ पर ये कर्म का ही अनुसरण करने वाला है। आगे देखिए, सह पत्रम अलिखत, वह जो है उसने पत्र लिखा तो हो जाएगा कि तेन पत्रम लिखितम, उसके द्वारा पत्र लिखा गया। यहाँ पर हमने तया कर दिया है मिस्टेक से, वो सा उसकी जगह तेन हो जाएगा, तेन पत्रम लिखितम। लिखितम क्यों हुआ? इसलिए क्योंकि पत्र जो है वो नपुंसक लिंग का है, इसलिए यहाँ पर लिखितम हो जाएगा। अब आगे देखिए, धातु के साथ ता प्रत्यय लगने के बाद पुल्लिंग में तहा जुड़ जाता है, स्त्रीलिंग में ता और नपुंसक लिंग में तम लग जाता है। इनके रूप भी बिल्कुल सरल हैं। पुल्लिंग में राम की भांति चलेंगे, स्त्रीलिंग में रमा की भांति चलेंगे और नपुंसक लिंग में फल की भांति चलेंगे। इसमें किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं है। आप बड़े आराम से इसको याद कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और देखिएगा, यदि धातु का अंतिम अक्षर ना या माँ है, यदि धातु का अंतिम अक्षर ना है अथवा माँ है तो ना और माँ का लोप हो जाएगा और ई का प्रयोग भी नहीं होगा। जैसे गम धातु थी तो गम में ता प्रत्यय जुड़ा तो माँ का लोप हुआ और उसके बाद में ता प्रत्यय जुड़ा, ई का आगम मतलब इट का आगम भी इसमें नहीं होगा और ये बन जाएगा गतः। तो गतः ये शब्द कैसे बना है? ये इसी प्रकार से बना है। आगे देखिए, नतः, नम प्लस का प्रत्यय, नम धातु के माँ का लोप हुआ, नतः हो गया। इस प्रकार से यहाँ पर हमने इसको समझा। ता प्रत्यय का अकर्मक धातु के साथ भी प्रयोग होता है और ये कर्तृवाच्य में भी प्रयोग होता है। कैसे? देखते हैं कुछ उदाहरणों को। कर्तृवाच्य में कर्ता में तो प्रथमा होती है और क्रिया के लिंग और वचन भी कर्ता के अनुसार होते हैं। इसी तरीके से जब ता प्रत्यय होता है तो उसके जो है वो दो प्रकार के रूप बन जाते हैं। अकर्मक धातुओं के साथ मैं बता रहा हूँ, सकर्मक के साथ नहीं, अकर्मक के साथ। देखिए कैसे, जैसे बालकेन हसितम, देखो दो प्रकार से प्रयोग हो गया यहाँ पर। बालकेन हसितम, बालक के द्वारा हंसा गया। यहाँ पर ये नपुंसक लिंग का जो है आ, हमने प्रयोग यहाँ पर किया हुआ है और ऐसा ही प्रयोग होगा जब हम भाववाच्य में प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर ये भाववाच्य में बना रहे हैं तो बालकेन हसितम, लेकिन अकर्मक धातु अगर कर्तृवाच्य में है तब भी प्रयोग होगा और बालकः हसितः, ये इस प्रकार से भी हम ता प्रत्यय का प्रयोग कर पाएँगे। यहाँ पर हसितः इसका विशेषण बन जाता है। इस प्रकार से बालकः हसितः ये रूप हमारे सामने आता है। यदि कोई धातु गमनार्थक है, गत्यर्थक धातु है, तो ऐसी गत्यर्थक धातुओं के साथ में ये जो है ये कर्मवाच्य और कर्तृवाच्य दोनों में ही प्रयोग किया जाता है। कैसे? तो देखिएगा, जैसे सह गतः और तेन गतम तो ऐसे दो यहाँ के एक्सेप्शन है इसके मतलब इन दोनों को आप अपवाद हैं इनके, इनको छोड़ दीजिए। एक तो अकर्मक धातु है, दूसरा गत्यर्थक धातु है। हाँ तो ये जो धातु है, इनके साथ कर्तृवाच्य में भी इसका प्रयोग हम कर सकते हैं, कर पाएँगे, कोई इसमें हानि नहीं है। आगे देखिएगा किस प्रकार से ये बनते हैं रूप, इसको एक बार देख लीजिएगा। हमने एक छोटा सा यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए हैं। अस धातु का पुल्लिंग में भूतः, भूता, भूतम बन जाता है। आपका आपता, आपता, आपतम बन जाता है। अध धातु है, ये जगधा जगधा और जगधम बन जाता है। इश धातु है, इष्टः, इष्टा, इष्टम बन जाता है। क्री धातु है हाँ कृतः, कृता और कृतम बन जाता है। इस प्रकार से तीन रूप इसके सामने आ जाते हैं। तो ये आ, तीनों लिंगों में इसके अलग अलग रूप हमें देखने को मिलते हैं। इसमें किसी प्रकार की कोई हानि नहीं है। आगे आगे चलते हैं। अगर सेठ धातु होगी मतलब कोई धातु अगर सेठ धातु है और उसके साथ में का प्रत्यय से जुड़ करके शब्द क्या बनेगा, आइए देख लेते हैं। देखिएगा, धातु के साथ टा प्रत्यय जब लगता है तब किस प्रकार से सेठ धातुओं में परिवर्तन है, कोई विशेष परिवर्तन नहीं आने वाला है। धातु ज्यों की त्यों है, बीच में आप समझिए ई और जोड़ना है आपको। जैसे बाद है तो बना दिया बाधितः, बाधिता बाधितम, भक्षितः भक्षिता भक्षितम, भाषितः भाषिता भाषितम, भूषिता भूषिता भूषितम, मुष धातु है मुषितः मुषिता मुषितम, मिल में मिलितः मिलिता मिलितम। इस प्रकार से आप बड़े सामान्य रूप से इसको जान और समझ सकते हैं, इसमें कोई भी किसी भी तरह की समस्या नहीं है। अच्छा, कुछ चीजों को कुछ विशेष विशेष उनको आप ध्यान रखिएगा। धातुओं को, जैसे वध धातु है तो वध धातु का बनता है उदितः, उदिता, उदितम। समझिएगा आप लोग कि यहाँ पर यहाँ पर इसको संप्रसारण हो जाता है और संप्रसारण में वा की जगह उ हो जाता है, इस कारण से वध को उद हो जाएगा तो उदितः बन जाएगा, वा को उ हो जाएगा इसलिए उदितः बन जाएगा। और जब ये उदितः बन रहा है, उदितः उदिता उदितम, तो ये जो है इसको जरूर याद रखें। कई बार वध धातु का आ जाता है, हाँ, तो लोग वह उक्ता कर देते हैं, उक्ता नहीं है। तो कुछ चीजों को आप ध्यान रखिएगा और बड़े अच्छे से आप ध्यान रखेंगे तो आपको परीक्षा में यहीं से प्रश्न पूछे जाएँगे। सामान्य प्रश्नों की आप उम्मीद मत करिए। प्रश्न जो हमें सिलेक्शन दिलाएँगे ऐसे ही प्रश्न दिलाएँगे जिनमें हमें डाउट हो सकता है, जिनमें कोई एक्सेप्शन माने अपवाद वाले नियम लगते हैं, या कोई ऐसे जो जिनमें सामान्य रूप से लोग गलतियाँ ही करते हैं, ऐसे प्रश्नों को जरा अच्छे से देखिएगा, क्योंकि कंपटीशन संस्कृत वालों में ही है, कोई बाहर का व्यक्ति आने वाला है नहीं, संस्कृत की ही परीक्षा है और इसमें सौ नंबर की परीक्षा है तो काफ़ी इसमें और सारे के सारे लोग प्राउड हैं। कोई ऐसा नहीं है कि कोई अभी अभी बीएड करके आया है या अभी अभी तुरंत ही जो है शास्त्री करके आया है और सीधा परीक्षा में बैठ गया। ऐसा मुश्किल से कोई एकाध होगा और होगा ही नहीं, क्योंकि इसमें एमए और बीएड दोनों का होना ज़रूरी है। तो ये मध्य प्रदेश वर्ग एक की परीक्षा में जब आप बैठते हैं तो आपको इन चीज़ों पर ज़रूर ध्यान रखना होगा कि इन जैसे वस धातु है रहने के अर्थ में वसती बनता है तो इसी का उषिता उषिता उषितम बन जाता है। इनको अगर याद रखेंगे तो आपका अभ्यास अच्छा हो जाएगा। प्रश्न यहीं से आएँगे और हो सकता है यही प्रश्न आ जाए कि वस धातु वस धातु वस प्लस ता इज इक्वल टू कितना होगा, बराबर कितना होगा, तो लोग वसिता कर देंगे, लेकिन उषिता होता है, ये ध्यान रखना है आपको। एक बार छोटी सी गलती आपको सिलेक्शन से दूर कर देती है, तो इसलिए इनको ज़रूर ध्यान में रखिए। ktavatu pratyay का प्रयोग भी कैसे होता है उसको भी देख लेते हैं। ktavatu pratyay का प्रयोग जो है वो कर्तृवाच्य में होता है, कर्मवाच्य में नहीं होता। इसमें भाई कर्ता की प्रधानता है और क्योंकि कर्तृवाच्य है तो कर्ता की प्रधानता है। हाँ और वाक्य के कर्ता का जो भी लिंग, वचन तथा विभक्ति होती है ktavatu pratyay में भी वही होती है। ये बिल्कुल सीधे सीधे नियम है। अगर कोई कर्तृवाच्य में प्रयोग हो रहा है तो कर्ता के अनुसार सब चलेगा, कर्मवाच्य में प्रयोग हो रहा तो कर्म के अनुसार सब कुछ चलेगा। इसमें किसी तरह की कोई डाउट और संशय की स्थिति नहीं है। हाँ भाई, जिसकी सरकार होती है भाई वही तो मुख्यमंत्री बनता है, उसी के अनुसार ही मंत्री मुख्यमंत्री बनते हैं। ऐसे ही जो वाच्य होता है, कर्मवाच्य हो या कर्तृवाच्य हो, तो जिसकी प्रधानता है तो सब उसके अनुसार चलेंगे। ये बिल्कुल सिंपल ही है। ता प्रत्यय में क्या होता है, अगर हमने किसी शब्द में ता प्रत्यय जोड़ दिया, उसमें आप वान, वती और वत जोड़ देंगे तो वो क्या होगा, ktavatu pratyay हो जाएगा। आपको कुछ अलग से इसके लिए कोई नियम नहीं लगाना है, बहुत सरल है, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो देखिएगा जैसे लिखित शब्द बना था हमने, लिख धातु में ता प्रत्यय जुड़ा तो लिखिता लिखितम लिखिता बना था। ऐसे ही अब इसको क्या करेंगे, अगर इसमें हम वान जोड़ दे देंगे, अगर हम इसमें वान जोड़ देंगे तो ये तुरंत ही हमारा ktavatu pratyay युक्त बन जाएगा। लिखितवान, पठितवान, हसितवान, इस प्रकार से रूप बनते हैं। खादितवान, हाँ, उक्तवान, ये सारे प्रयोग हम सभी जानते ही हैं। पुल्लिंग में इस प्रकार से बनते हैं। बालक ने लिखा, बालकः लिखितवान। स्त्रीलिंग में नदी के अनुसार रूप चलेंगे। हाँ, लिखितवती बन जाता है स्त्रीलिंग में। वही वती लगा दिया वान की जगह तो लिखितवती, स्त्रीलिंग नदी के अनुसार रूप चलेंगे। भाई बालिका ने लिखा, किसने लिखा? स्त्रीलिंग में देखिएगा, बालिका ने लिखा तो बालिका लिखितवती। तो क्या हो जाएगा कि बालिका ने लिखा तो इस प्रकार से ये जो है, ये यहाँ पर ये प्रयोग हमने देखा। अब आगे देखते हैं, जैसे नपुंसक लिंग में होता है, लिखितवत बन जाता है। हाँ तो लिखितवत, वत जोड़ देने पर वो जो है, ये नपुंसक लिंग में प्रयोग बन जाएगा। तो ये इस प्रकार से आप इनको समझ सकते हैं। लिखितवत नपुंसक लिंग में हो जाएगा, लिखितवान पुल्लिंग में हो जाएगा, स्त्रीलिंग में लिखितवती हो जाएगा। अब आगे और देखते हैं। आ, ये दोबारा से रिपीट हो गया है। हाँ इसकी ये तालिका यहाँ पर ये बहुत सारी कुछ धातुएँ हमने ली हैं। अब चलिए, और इसके रूप जो हैं वो जगत की तरह चलते हैं। जैसे लिखित वत है, इसके रूप जगत की तरह चलते हैं, जैसे जगत, जगती, जगंती, इस प्रकार से इसके भी रूप चलेंगे। हाँ आगे देख लीजिएगा। अब दूसरा प्रत्यय जो हम पढ़ने वाले हैं, इसके बाद ताव ktavatu pratyay को हम यहीं पर विराम देते हैं और इसको हमने समझ लिया, ज़्यादा इसमें समझना नहीं है। ता और ktavatu pratyay भूतकाल में होते हैं, निष्ठा कहते हैं इनको, और इनके रूप जो है वो जो ता प्रत्यय है उसके स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसक लिंग में रूप चलते हैं, राम, रमा और फल की भांति। और ktavatu pratyay के रूप कैसे चलते हैं? पुल्लिंग में चलते हैं ये भगवान शब्द की तरह, स्त्रीलिंग में नदी शब्द की तरह, नपुंसक लिंग में जगत शब्द की तरह इसके रूप चलते हैं। बिल्कुल सिंपल है, कोई इसमें समस्या वाली बात नहीं है। ये जो है कर्मवाच्य में ता प्रत्यय है, ktavatu pratyay कर्तृवाच्य में है। और दो मैंने जो अपवाद पढ़ाए थे, अकर्मक धातु और गत्यर्थक धातु, उनको याद रखेंगे, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपको ता ktavatu pratyay कंप्लीट हो जाएगा।